कोई न तो कोई लिस्ट है, न कोई आदेश है, न हमसे कोई बातचीत है, ये कोई तरीका है क्या? तो निश्चित रूप से उन लोग को समझना चाहिए, इतनी भी अकल होनी चाहिए। नियम कानून को तो कुछ समझते ही नहीं है।
पर रख रही है लालू पर।
नीतीश जी के राज में अन्याय नहीं होगा इस लड़की के साथ, ऐश्वर्या के साथ।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है, तेज प्रताप यादव के ससुर चंद्रिका राय के घर के बाहर सारे दहेज के जितने सामान है, या कह सकते हैं ससुराल पक्ष के तरफ से जो सामान है जो दिए जाते हैं बेटी के शादी के वक्त, वो सभी सामान आज लौटा दिए गए हैं। इस वक्त हम खड़े हैं चंद्रिका राय के घर के बाहर और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से घर के बाहर पुलिस पहुंच चुकी है और दो, दो गाड़ियों से, दो गाड़ियों से ऐसे चंद्रिका राय कह रहे हैं कि दो गाड़ियाँ यहाँ पर आई और दो गाड़ियों से डंप कर दिया गया और उसके बाद पुलिस प्रशासन जो है वो पहुंच चुकी है। आपको बता दें छः महीने से ज़्यादा भी ये रिश्ता नहीं चल पाया था। लालू प्रसाद यादव के परिवार में जब रिश्ता हुआ था, तेज प्रताप यादव को दूल्हा बनाया गया था, Aishwarya Rai जो चंद्रिका राय की सुपुत्री हैं उन्हें दुल्हन बनाया गया था और ये रिश्ता बना था। और उसके बाद चंद्रिका राय जो है वो लगातार बाहर निकले हैं और पुलिस के खिलाफ, पुलिस के में बयान दे रहे हैं। साफ साफ इन तस्वीरों को आप देख सकते होंगे, दोनों तरफ ट्रक्स लगे हुए हैं। ये सभी सामान जो हैं वो मंगाए गए हैं और उसकी तस्वीरें भी Live Cities पर पहुंचा रहा है। आपको पता होगा कुछ दिन पहले भी किस तरीके से लालू आवास के बाहर किस तरीके से Aishwarya Rai रो रही थी, चंद्रिका राय बार बार आरोप लगाए थे। कई बार ये घटना हुई है और आज Live Cities भी आप तक ये सबसे पहले पहुंचा रहा है डिजिटल माध्यम से किस तरीके से चंद्रिका राय के घर के बाहर लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं लालू प्रसाद के परिवार के ऊपर और भीड़ लगा हुआ है। जितनी सारी जो भीड़ है वो लगी हुई है। चंद्रिका इस वक्त हमारे साथ हैं। सर, जिस तरीके से आपके घर के बाहर डंप कर दिया गया है, ये कहा गया है कि Rabri Devi का आदेश है, इसे कैसे समझते हैं?
हाँ, ऐसा समझते हैं कि उन लोगों ने ज़बरदस्ती करने का, उन लोगों ने नियम कानून की धज्जी उड़ाने का काम किया है।
जी
आप सभी, सभी पूरा, पूरा लोग, सारे लोग जानते हैं कि वहाँ पर उन, उन लोगों ने प्रताड़ना का काम, प्रताड़ना करने का काम किया था और इनको घर से निकालने का काम किया था। इन्होंने भी, ऐश्वर्या ने भी केस करने का काम किया था और कहा था कि हमारे सामान को लौटाने का काम करें।
जी।
उसमें मोबाइल था, उनकी ज्वेलरीज थी, उनके निजी संप-, निजी चीज़ें थी, बहुमूल्य चीज़ें थी जो हम लोगों ने दिया था। Cash था, बहुत सारा Cash, Cash, Cash हम लोगों ने भी दिया था, कुछ उन लोगों ने भी दिया था, कुछ महीने में देते थे लोग, कुछ Gift भी मिलता था उस तरह से उनके पास जो था।
Cash भी दिया था।
मैं समझता हूँ कि सारे चीज़ों को इन लोगों ने उनके रूम में घुस करके उसको निकालने का काम किया है और फर्जी तौर पर दिखाने के लिए इस तरह के सामान को झूठ मूठ का देने का काम किया है।
मतलब पूरा सामान अभी भी नहीं है,
हमने तो देखा ही नहीं है, खा के रख, कोई न तो कोई लिस्ट है, न कोई आदेश है, न हमसे कोई बातचीत है।
सिर्फ ला के रख दिया गया।
ये कोई तरीका है क्या? ये तो, ये जब केस हो गया है वहाँ पर तो निश्चित रूप से उन लोग को समझना चाहिए, इतनी भी अकल होनी चाहिए कि किसी भी मजिस्ट्रेट के सामने जो भी सामान देंगे उसकी इन्वेंट्री बनती है और तब दिया जाता है।
जी।
हमारे भी वहाँ पर आदमी जाएंगे तभी इन्वेंट्री बनती है।
नियम कानून को ताक पर रख रही है लालू पर,
ये नियम कानून को तो कुछ समझते ही नहीं है। और मैं समझता हूँ कि यहाँ पर हमारे पुलिस प्रशासन भी बहुत बहुत अच्छे ढंग से काम नहीं कर रही है। पंद्रह तारीख का केस अभी भी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो पा रहा है।
लेट कर रही है।
मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इतने बड़े कांड में भी अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन आगे नहीं बढ़ा है। मुझे इसका, इस बात का बहुत दुख है।
आगे आपको न्याय की उम्मीद है सर?
मुझे तो हमेशा न्याय की उम्मीद रहती है और विशेषकर नीतीश जी के शासन में मुझे पूरे न्याय की उम्मीद थी, मगर मुझे बहुत दुख हो रहा है। इधर हो सकता है भले ही दो तीन जगह ये सी ए के विरोध में जो हंगामा चल रहा था उसमें पुलिस ऑफिसर व्यर्थ होंगे, मगर मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि नीतीश जी के राज में अन्याय नहीं होगा इस लड़की के साथ, ऐश्वर्या के साथ।
देखिए, ऐश्वर्या के साथ अन्याय नहीं होगा ऐसा भरोसा जताया जा रहा है और तस्वीरें आप लगातार देख सकते होंगे। दो ट्रक सामान जो है, कह सकते हैं तथाकथित रूप से सामान जो Rabri Devi के आवास तक पहुंचे थे Gift के तौर पर जब शादी हुई थी उस वक्त, और उसे आज लौटा दिया गया है। इन सभी तस्वीरों से LiveCities आपको रूबरू करा रहा है। दो ट्रक सामान, दोनों ही ट्रक सामान जो है, एक ट्रक आगे एक ट्रक पीछे है। चंद्रिका राय बार बार ये कह रहे हैं कि उनके मना करने के बावजूद भी इसे यहाँ पर डंप कर दिया गया और उसके बाद कई सारे जो इल्ज़ाम लगाए हैं चंद्रिका राय ने, वो भी आपने सुन लिए हैं। आप LiveCities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।